अस्सलाम वालेकुम and welcome to chemistry ask, जहां आप कोई भी सवाल पूछ सकते हैं, हम आपको उसका वीडियो सॉल्यूशन देंगे। आप अपने सवाल हमें Whatsapp, Facebook और इंस्टा के ज़रिए भेज सकते हैं। इनकी डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी।
इस वीडियो में हम electrolytic cell के बारे में पढ़ेंगे और उसके प्रोसेस या मैकेनिज्म को समझेंगे। सबसे पहले electrolytic cell को डिफाइन कर लेते हैं कि इस सेल का मतलब क्या है। तो अगर हम इसकी डेफिनेशन पे जाएं तो दो बहुत ही कॉमन डेफिनेशन इसकी हर टेक्स्ट बुक में ऑलमोस्ट मिलती हैं। पहली डेफिनेशन ये है कि in this cell we apply electricity to perform chemical reaction. इस सेल में हम इलेक्ट्रिसिटी खुद प्रोवाइड करते हैं प्रोडक्ट बनाने के लिए। और दूसरी डेफिनेशन ये है कि in this cell we convert electrical energy into chemical energy. इस डेफिनेशन का मतलब ये है कि हम इलेक्ट्रिसिटी को यूज़ करते हैं केमिकल बनाने के लिए। दोनों में से आप कोई भी डेफिनेशन याद कर सकते हैं समझने के लिए या एग्जाम में राइट करने के लिए। इससे रिलेटेड एक छोटी सी और डेफिनेशन है electrolysis की। Electrochemical reaction that occurs due to the movement of charges. Electrolysis का मतलब ये हुआ कि हम एक ऐसा सेल बनाएं जिसमें डिफरेंट चार्जेस मूव कर रहे हों और उससे हमारा प्रोडक्ट बने। इन डेफिनेशन की समझ आपको तभी आएगी जब आप इसके अंदर होने वाले प्रोसेस को अच्छे से समझेंगे, जो कि मैं बहुत ही आसान तरीके से आपको समझाऊंगा। Electrolytic cell के अपरेटस को सबसे पहले समझ लेते हैं। इसमें हम बेसिकली एक सेल लेते हैं, वो सेल ग्लास का भी बना हो सकता है, मेटल का भी बना हो सकता है। उसके अंदर हम सूटेबल सॉल्वेंट ऐड करते हैं जिसके अंदर हम अपना सल्यूट या कंपोनेंट ऐड करेंगे जो रिएक्ट करके प्रोडक्ट बनाएंगे। उसके बाद हम उसके अंदर दो इलेक्ट्रोड डिप कर देते हैं। इलेक्ट्रोड कोई भी मेटल होता है जिससे इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट हो सके। उसके बाद हम एक इलेक्ट्रोड को बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल के साथ कनेक्ट करेंगे और दूसरे इलेक्ट्रोड को बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल के साथ कनेक्ट करेंगे। जब आप इन इलेक्ट्रोड को बैटरी के साथ कनेक्ट कर देंगे तो उनके ऊपर चार्ज आ जाएगा। वो इलेक्ट्रोड जिसको आपने बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल के साथ कनेक्ट किया उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा और वो यहाँ पे एज अ anode एक्ट करेगा। और वो इलेक्ट्रोड जो आपने बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल के साथ कनेक्ट किया है उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आ जाएगा और वो यहाँ पे एज अ cathode एक्ट करेगा और करंट की डायरेक्शन होगी from positive to negative terminal. ये था electrolytic cell का अपरेटस। अब हम इसके प्रोसेस को समझते हैं। अपरेटस सेट करने के बाद हम इसके अंदर अपना डिज़ायर सल्यूट या कंपोनेंट ऐड कर देंगे जिनका रिएक्शन हम करवाना चाहते हैं, जिनसे प्रोडक्ट हम बनाना चाहते हैं। प्रोसेस को समझने के लिए मैं बहुत ही आसान से एग्जांपल लूंगा NaCl sodium chloride. Sodium add करने से पहले आपने बैटरी के टर्मिनल को दोनों इलेक्ट्रोड से डिस्कनेक्ट कर देना है। उसके बाद आप NaCl इसके अंदर ऐड कर देंगे। हमें पता है जब NaCl पानी के अंदर डिजॉल्व होता है तो Na positive और Cl negative बनाता है। जब आप NaCl add कर लेंगे उसके बाद हम दोनों इलेक्ट्रोड को बैटरी के नेगेटिव और पॉजिटिव टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देंगे। और ये सारा प्रोसेस हम देख चुके हैं कि इसमें anode कौन होगा और cathode कौन होगा, पॉजिटिव किसके ऊपर चार्ज होगा और नेगेटिव किसके ऊपर चार्ज होगा। अब हम प्रोसेस को समझते हैं कि यहाँ कौन से रिएक्शन होंगे। तो हमें पता है कि ऑपोजिट चार्जेस अट्रैक्ट करते हैं। तो पहले हम जो anode पे रिएक्शन होने वाला है उसको समझ लेते हैं। Negative ion moves toward the anode and give up electron. इस केस में नेगेटिव आयन Cl है तो Cl जो होगा वो anode की तरफ जाएगा क्योंकि ऑपोजिट चार्जेस अट्रैक्ट करते हैं। Anode के ऊपर पॉजिटिव चार्ज है और Cl के ऊपर नेगेटिव चार्ज है। जब Cl anode की तरफ जाएगा तो अपना एक इलेक्ट्रॉन anode को दे देगा और खुद कन्वर्ट हो जाएगा Cl atom के अंदर।
इसी तरह एक और Cl anode के पास जाएगा, अपना इलेक्ट्रॉन इसे दे देगा और वो भी Cl atom में कन्वर्ट हो जाएगा। फिर ये दोनों Cl atom आपस में रिएक्ट करके क्लोरीन गैस बना देंगे जो यहाँ से बबल्स की फॉर्म में एवेपोरेट हो जाएगी। तो यहाँ पे अगर आप गौर से देखें तो Cl ने अपने इलेक्ट्रॉन दिए हैं। लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन को हम oxidation कहते हैं। So in electrolytic cell oxidation occurs at anode. तो यहाँ आपने anode के साथ मेंशन भी कर देना है कि यहाँ पे oxidation हो रही होती है। उसके बाद आपने cathode की हेडिंग देनी है और नीचे लिखना है positive ions moves toward the cathode and pick up electron. अब जो पॉजिटिव आयन होंगे वो cathode की तरफ मूव करेंगे। क्यों? क्योंकि cathode के ऊपर नेगेटिव चार्ज है और ऑपोजिट चार्जेस अट्रैक्ट करते हैं। सोडियम आयन एक इलेक्ट्रॉन गेन करेगा और वो कन्वर्ट हो जाएगा Na solid में। यहाँ आप देखें तो इलेक्ट्रॉन गेन हुए हैं और गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन को reduction कहते हैं। यहाँ आपने cathode के साथ मेंशन कर देना है कि यहाँ reduction हो रही है। ये था electrolytic cell का प्रोसेस। अब आपको उन डेफिनेशन की समझ आ चुकी होगी जो मैंने आपको शुरू में लिखवाई थी। पहली डेफिनेशन ये थी कि इसमें हम इलेक्ट्रिसिटी का इस्तेमाल करते हैं रिएक्शन करवाने के लिए या प्रोडक्ट बनाने के लिए। तो इसमें हमने इलेक्ट्रिसिटी का इस्तेमाल किया है क्या बनाने के लिए, क्लोरीन गैस बनाने के लिए और सोडियम मेटल बनाने के लिए। और दूसरी डेफिनेशन थी कि इस सेल में हम इलेक्ट्रिकल एनर्जी को केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं। और यहाँ हमने देख भी लिया है कि हमने करंट को यूज़ किया है केमिकल बनाने के लिए। कौन से केमिकल? हमने यहाँ Cl gas बनाई है और सोडियम मेटल बनाया है। ये इलेक्ट्रोकेमिकल रिएक्शन है जिनमें आयंस जो हैं वो मूव करते हैं और उनसे प्रोडक्ट बनता है। और यहाँ हमने देखा है कि आयंस अपने रिस्पेक्टिव इलेक्ट्रोड की तरफ मूव करते हैं और उनसे प्रोडक्ट बनता है। यहाँ तक electrolytic cell ख़त्म हो जाता है। लेकिन यहाँ पे एक छोटा सा ड्रॉबैक कह लें या फैक्ट कह लें जो इसके अंदर हमें मिलता है, वो ये मिलता है कि यहाँ हम वाटर को इग्नोर कर देते हैं अक्सर, जिससे फिर जो रिज़ल्ट आते हैं वो उसके मुताबिक नहीं आते जो हमने प्रिडिक्ट किया होता है। When molten salt is used, then product are predictable. But when we use aqueous salt, then hydrogen and oxygen is appear in cathode and anode respectively. इस स्टेटमेंट का मतलब ये है कि वाटर भी आयनिक फॉर्म में एग्जिस्ट कर रहा होता है, उसके अंदर सिर्फ हमारे आयंस नहीं एग्जिस्ट कर रहे होते। यानी कि जब हम सोडियम क्लोराइड को पानी के अंदर ऐड करते हैं तो सिर्फ दो आयंस नहीं होते वहाँ पे सोडियम और क्लोराइड के, और भी आयंस मौजूद होते हैं। कौन से? क्योंकि वाटर जो है वो वीक electrolyte है, ये खुद आयनिक फॉर्म में एग्जिस्ट कर रहा होता है। वाटर कन्वर्ट हो रहा होता है into H positive and O H negative और ये इक्विलिब्रियम में एग्जिस्ट कर रहे होते हैं। तो जहाँ सोडियम cathode की तरफ अट्रैक्ट हो रहा है वहाँ H positive भी cathode की तरफ अट्रैक्ट हो सकता है और वहाँ पे हाइड्रोजन गैस दे सकता है। इसी तरह जहाँ Cl anode की तरफ अट्रैक्ट हो रहा है, इसी तरह OH भी anode की तरफ अट्रैक्ट हो सकता है और वहाँ पे ऑक्सीजन गैस दे सकता है। तो इसको हम देखते हैं कि वाटर अगर आयनिक फॉर्म एग्जिस्ट करता है तो वो किस तरह रिएक्शन दे रहा होता है cathode और anode के ऊपर। यहाँ हम वाटर का इक्विलिब्रियम देख लेते हैं। वाटर कन्वर्ट होता है into H positive and O H negative. तो H positive जैसे ही पानी के अंदर मौजूद है, H positive attract होगा टुवर्ड्स the cathode, क्योंकि cathode के ऊपर नेगेटिव चार्ज है। और जैसे ही cathode के पास आएगा इससे एक इलेक्ट्रॉन ले लेगा और वो कन्वर्ट हो जाएगा H atom में, और दूसरा H positive again आएगा, वो इससे एक इलेक्ट्रॉन लेगा और वो कन्वर्ट हो जाएगा H atom में। ये दोनों H atom आपस में रिएक्ट करके H2 gas बना देंगे, तो cathode पे H2 gas release होगी।
इसी तरह anode पे रिएक्शन देख लेते हैं। anode के ऊपर पॉजिटिव चार्ज है तो वाटर का हाइड्रोक्सिल आयन इस anode की तरफ अट्रैक्ट होगा और जैसे ही anode की तरफ आएगा तो ये अपना एक इलेक्ट्रॉन इसे दे देगा और ये OH बना देगा। इसी तरह तीन OH आयंस और आएंगे और अपने तीन इलेक्ट्रॉन इसे दे के कन्वर्ट हो जाएंगे OH एटम्स के अंदर। फिर ये फोर OH एटम्स आपस में रिएक्ट करके ऑक्सीजन और वाटर में कन्वर्ट हो जाएंगे। तो क्लोरीन और सोडियम मेटल बनने के साथ साथ हाइड्रोजन और ऑक्सीजन गैस भी रिलीज हो रही होती है जब आप एक्वस सोल्यूशन लेते हैं। अब मोल्टन में ऐसी प्रॉब्लम क्यों नहीं आती? मोल्टन स्टेट का मतलब होता है कि जब हम साल्ट को मेल्ट कर देते हैं, तो जब हम साल्ट को मेल्ट करके उसके आयंस बनाते हैं तो उनमें वाटर इन्वॉल्व ही नहीं होता। तो जब वाटर इन्वॉल्व ही नहीं होगा तो इस तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। आज की वीडियो में इतना ही। मैंने इस वीडियो में आपको electrolytic cell और electrolysis के बारे में बताया है बहुत ही आसान और शॉर्ट तरीके से। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आपके जहन में कोई भी सवाल हो तो आप हमें Whatsapp, Facebook और इंस्टा पे भेज सकते हैं, आपको उसका वीडियो सोल्यूशन मिल जाएगा। अल्लाह हाफिज़।